Hello friends, welcome to my channel. आज हम Princesscut Blouse की कटिंग करेंगे, उसका साइज़ है छत्तीस। तो ये देखिए हमारे ब्लाउज का कपड़ा है, ये मैंने अस्सी सेंटीमीटर अस्तर लिया है। तो पहले हम अस्तर पे कटिंग करेंगे, तो अस्तर को इस तरीके से बिछा लेंगे। बंद साइड से हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। लंबाई हमारी साढ़े तेरह है, उसमें एक इंच मिलाएंगे यानी साढ़े चौदह। साढ़े चौदह इंच पे हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। शोल्डर हमारा है छः इंच, आर्मोल है हमारा छः इंच, चेस्ट हमारा है छत्तीस, उसका चौथा भाग होता है नौ इंच। कमर हमारी है तीस, उसका चौथा भाग होता है साढ़े सात और एक इंच हम टक्स का लेंगे और स्केल से उसको इस तरीके से मिला लेंगे। अब देखिए यहाँ से मार्जिन लेंगे। मैं मार्जिन यहाँ से दो इंच ले रही हूँ, आप चाहे तो डेढ़ इंच भी ले सकते हैं या ज़्यादा लेना हो तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। और उसको स्केल से इस तरीके से मिला देंगे। अब देखिए यहाँ से डेढ़ इंच पे निशान लगाना है और आर्मोल का शेप दे देना है। ये हमारा बैक पार्ट ड्रॉ हो गया है, अब इसे हम कट कर लेते हैं। अगर आपको ब्लाउज से माप लेना सीखना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ब्लाउज से माप लेना सीख सकते हैं। ये देखिए हमारे बैक पार्ट की कटिंग हो चुका है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से ओपन साइड वाले को हम अपने साइड रखेंगे और हुक्काई के लिए आधा इंच यहाँ से हम मार्जिन ले लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब जो हमने बैक पार्ट कट किया था उसे इस, इस जो आधा इंच का मार्जिन उसे छोड़कर इसे बैक पार्ट को हम रख लेंगे और सेम ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए मैंने सेम ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए हम आर्म होल को आधा इंच नीचे डाउन कर लेंगे फ्रंट पार्ट में इस तरीके से। अब हम गले की चौड़ाई लेंगे। तो देखिए गले की चौड़ाई मैंने ली है ढाई इंच और गले की लंबाई मैंने ली है साढ़े छः इंच। आप हम अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। इस तरीके से एक बॉक्स तैयार कर लेंगे, उसमें राउंड शेप दे देंगे। अब देखिए नीचे से हम आधा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ से हम एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे और यहाँ से नीचे से डेढ़ इंच मार्जिन लेंगे, क्योंकि हम प्रिंसेस कट कर रहे हैं इसीलिए। और उसको स्केल से इस तरीके से मिला देंगे। अब देखिए यहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है और थोड़ा ऊपर से हमें पौने चार इंच पे निशान लगा लेंगे। ऊपर से जो हमारा टक्स पॉइंट है वो साढ़े दस है। साढ़े दस पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे, स्केल से इसको इस तरीके से मिला देंगे। अब देखिए प्रिंसेस कट का शेप देंगे यहाँ से। अब यहाँ से हम डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे, दो इंच हम सीधा रखेंगे इस तरीके से और प्रिंसेस कट का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब देखिए हम आधा इंच यहाँ से डाउन कर लेंगे, आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ से हम एक टक्स लेंगे।
ये हमारी ड्राइंग हो चुकी है, अब इसे हम कट कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप वीडियो ज़रूर देखते हैं पर लाइक नहीं करते, पर लाइक कीजिएगा। आप लाइक करते तो मुझे वीडियो बनाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए ये मैंने अस्सी सेंटीमीटर लिया है क्योंकि इसमें शॉर्ट स्लीव्स है। अगर आपको लॉन्ग स्लीव्स चाहिए तो आप एक मीटर कपड़ा लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से प्रिंसेस कट का शेप कर लिया है। हमारा पार्ट सब तक कट चुके हैं। अब हम स्लीव्स की कटिंग करते हैं। तो कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है जितनी हमें स्लीव्स की चौड़ाई चाहिए। तो स्लीव्स की चौड़ाई हमारी नौ इंच है और स्लीव्स की लंबाई हमारी पाँच इंच है। ये देखिए उससे यहाँ से हम पाँच इंच पे सीधी लकीर कर लेंगे, इसे कट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम खुले साइड से तीन इंच पे निशान लगाएंगे और नीचे बाजू की जो फिटिंग है आपकी उसमें दो इंच मार्जिन का प्लस कर लेंगे और इस तरीके से क्रॉस में कट कर लेंगे। अब देखिए स्लीव्स का शेप देंगे इस तरीके से। अब इसे हम कट कर लेते हैं। भी सेंटर में हम छोटा सा कट का निशान लगा लेते हैं। ये हमारे यहाँ पर हम देखिए इसे सिलाई करके अटैच कर लेंगे। सारे पार्ट्स हमारे कट चुके हैं। सारे पार्ट को हमें ब्लाउज़ के कपड़े पे कट कर लेना है और सिलाई करके अटैच कर लेना है। ये देखिए मैंने सारे पार्ट कट कर लिए हैं और सिलाई करके अटैच भी कर लिए हैं। अब देखिए इस तरीके से दोनों पार्ट को पकड़ना है और आधे इंच का मार्जिन लेकर हमें सिलाई करनी है। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो सुई धागा से कीजिएगा जिससे आपको सिलने में कोई दिक्कत ना हो। ये देखिए इस पर हमें डबल सिलाई करनी है। सेम इसी तरीके से दूसरे पार्ट को भी हमें अटैच कर लेना है। देख सकते हो आप। ये देखिए मैंने दूसरा पार्ट भी तैयार कर लिया है। अब हम हुकाई की पट्टी लगाएंगे। तो देखिए पहले हम हुक की पट्टी लगाते हैं, डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, उसे ऊपर की तरफ से रखकर सीधी सिलाई करेंगे। अब इस पट्टी को पलट के पट्टी की किनारी पर हमें सीधी सिलाई करनी है। अब देखिए आई की पट्टी लगाएंगे तो तीन इंच की पट्टी लेंगे, उसे नीचे की तरफ से रखेंगे और सीधी सिलाई करेंगे। अब देखिए हुक वाली पट्टी को पूरा अंदर की तरफ हमें फोल्ड कर लेना है और सीधी सिलाई कर लेनी है। अब देखिए आई वाली पट्टी को हमें जहाँ तक फोल्ड करना है, जहाँ तक हमने सिलाई करी थी, और उसकी किनारी पर हमें सीधी सिलाई कर लेनी है।
अब देखिए एक्स्ट्रा पट्टियों को हम इस तरीके से कट कर लेंगे। अब कमर पट्टी लगाएंगे तो डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, उसे ऊपर की तरफ से रखकर सीधी सिलाई करेंगे। जिस तरीके से हमने हुक की पट्टी लगाई थी उसी तरीके से कमर पट्टी दोनों पार्ट में हमें लगा लेनी है। ये देखिए दोनों कमर पट्टी लग चुकी है। दोनों पार्ट को हम इस तरीके से बराबर में रखेंगे। अगर हमारा गला छोटा बड़ा होगा तो उसे हम इस तरीके से कट के सेट कर लेंगे। अब देखिए हमारे दोनों गले बराबर हो चुके हैं। अब हम गले पर पट्टी लगाएंगे। आप चाहे पाइपिंग भी लगा सकते हैं। और एक पट्टी लेंगे, उसे डबल फोल्ड करके गले पर रखेंगे। गले पर हमें सीधी पट्टी कटिंग करके नहीं लगानी चाहिए, हमें ओरेबिक ही पट्टी कटिंग करनी चाहिए, जिससे हमारे गले में झोल नहीं आती। सीधी पट्टी करने पर गले में झोल आ जाती है, इसीलिए तो अरेबिक पट्टी कट करनी चाहिए। अब इस पट्टी को देखिए हम फोल्ड करें, ऊपर का थोड़ा सा हिस्सा छोड़ देंगे ओपन, बाकी हम नीचे की तरफ सिलाई करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ऊपर का हिस्सा हम छोड़ देंगे थोड़ा सा, उधर सिलाई नहीं करेंगे, नीचे की तरफ हम सिलाई करेंगे। दोनों दूसरे पार्ट में भी सेम हमें इसी तरीके से करना है। ये देखिए, ये देखिए हमारा फ्रंट लुक कितना फिनिशिंग से तैयार हो चुका है। अब हम बैक पार्ट की तैयारी करेंगे। तो बैक design जो है मैंने पहले से ही बना के रखी है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप बना सकते हो ये। तो ये देखिए हमें शोल्डर जॉइंट करना है, तो दोनों पार्ट को इस तरीके से रख लेंगे। अब देखिए किस तरीके से जॉइंट करना है, तो यहाँ से हमें बरोबर रखना है। ये देखिए इस तरीके से आधा इंच का मार्जिन लेके सीधी सिलाई करनी है। उस पट्टी को हमें ओपन कर लेना, उसके बीच में डोरी को फंसाकर पट्टी को उसके ऊपर फोल्ड कर देना है और सीधी सिलाई कर लेनी है। अब देखिए दूसरी साइड वापस से बताती हूँ। ये देखिए यहाँ से बरोबर रखना है और ये पट्टी को हमें इसे खोलना है, इसके बीच में डोरी को रखना है, इस पट्टी को इसके ऊपर फोल्ड कर देना है और सीधी सिलाई कर लेनी है। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसे सीधा कर लेंगे, आप देख सकते हैं, और इसकी किनारी पे सिलाई कर लेंगे और जितना हमने गला छोड़ दिया था उस पर भी हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। सेम दूसरे साइड भी हमें यही करना है। ये देखिए ये हमारा गला है। ये देखिए इस तरीके से अटैच होगा, आप वीडियो में देख सकते हैं। और इसको हम इस तरीके से सेट कर लेंगे। ये देखिए हमारे शोल्डर अटैच हो चुके हैं। अब हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो ये देखिए स्लीव्स की design भी मैंने पहले से बनाई रही है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए दोनों स्लीव्स को हमें दोनों पार्ट्स में इस तरीके से अटैच करना है।
ये देखिए, अब हम देखिए शोल्डर को इस तरीके से रख लेंगे। बी सेंटर से हम स्लीव्स को अटैच करेंगे इस तरीके से, बी सेंटर से। पहले हम आधे स्लीव्स में सिलाई करेंगे, आधा इंच का मार्जिन लेकर। फिर दूसरी साइड भी हम आधा इंच का मार्जिन लेकर आधे में सिलाई कर लेंगे। अब हम पूरी स्लीव्स पर एक बार वापस से सिलाई कर लेंगे। दूसरी स्लीव्स भी हमें सेम इसी तरीके से अटैच करनी है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारी अटैच हो चुकी है। अब हम सीधा करके इस तरीके से दोनों पार्ट को पकड़ेंगे। ये देखिए आप वीडियो में देख सकते हैं, और सीधी सिलाई कर लेंगे। यही प्रोसेस सेम हमें दूसरी साइड भी करना है, स्लीव्स अटैच करके। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद इसकी किनारी पे भी सीधी सिलाई कर लेंगे। और सिलाई करने के बाद दूसरी साइड भी सेम हमें करना है, फिटिंग कर लेना है। ये देखिए हमारे ब्लाउज का फाइनल लुक। I hope आपको सब समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you watching my video.